सभी भगवद प्रेमियों को रादे रादे दोस्तो आज की वीडियो का बिसे बड़ा ही मैत्पूर्ण है कि हमें भगवान के दर्सन किस प्रकार से करने चाहिए अक्सर हमने देखा है कि जब भी हम मंदिर जाते हैं और भगवान के स्री बिग्रह के सामने पड़ते हैं तो हम अपने हाथ जूड़कर आँखे बंद कर लेते हैं और प्रणाम करके मंदिर से बाहर हो जाते हैं तो क्या दर्सन करने का यह तरीका सही है? बिल्कुल नहीं क्योंकि हमने स्रीबिग्रह के दर्षन किये ही कहा हमने तो अपनी आँखे बंद कर लिए थी तो सही तरीका क्या है एक संत ने कहा है कि नैन भरे देख्योरी देख्योरी नंद कुमार अर्थात जब भी भगवान के दर्षन करने जाएं तो उनकी आँखों में आँखें डाल कर तव तक नहारते रहिए जब तक आँखें तरप्त न हो फिर मंदर के दरवाजे पर बैठ कर आँखें बंद करके भगवान की उसी छवी का ध्यान करना चाहिए अगर ध्यान में भगवान की छवी सही से न आए तो दुबारा से मंदर में प्रविश करें और भगवान के बेगरह को नहारें ऐसा तव तक करते रहना चाहिए जब तक आँखें बंद होने पर भी भगवान की छवी ध्यान में न आ जाए और इसी प्रकार भगवान का ध्यान करते हुए अपने घर पहुँचें दोस्तों हमें आसा है वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और सेयर कर दीजिएगा और अन्य भक्ती कताओं के लिए हमारे यूट्यूब चैनल भक्ती रस को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जैस्ती रादे क्रिशना